आज के इस वीडियो में हम डिस्कुस करने वाले हैं कि आर आर भी प्रेलिम्स एक्जाम होगा या नहीं होगा होगा तो कब होगा यह जो question है यह students के preparation पर बहुत जादा impact डाल रहा है क्योंकि कुछ बच्चे relax हैं यह सोचके कि exam तो निश्चित है टलना वहें पर कुछ बच्चों को लग रहे कि नहीं exam हो सकता है तो वो अपनी पढ़ाई में लगे हैं तो यह confusion दूर होना बहुत जरूरी है कि exam हो गया फिर नहीं होगा तो let me tell you something about this अब आपको तैयारी में और जादा जोड़ ला देना चाहिए क्योंकि जो आपका exam है वो 12 सितंबर को होगा अब इस बात को कहने के लिए मेरे पास दो पॉइंट है पहला पॉइंट यह है कि चुकि वो जानते हैं आयोएन डिस्टल जोन को बुक किया जाता है exam conduct कराने के लिए तो कुछ आयोएन डिस्टल जोन को बुक किया जा रहा है 12 सेप्टंबर के लिए ऐसी information आ रही है second thing उन्हें norms दिये जा रहे है कि social distancing का पूरा पालन करते हुए exam conduct कराना है जैसे अगर हम ब एक सिस्टम खाली रहेगा और फिर दूसरी student को बैठाया जाएगा sanitizer mask इन सारी शीरों के विवस्ता होगी it means total social distancing के तहत आपका exam conduct कराया जाएगा इसके लिए norms भी दे दे गई है कि उन्हें कैसे विवस्ता करनी है और उनकी booking भी start हो गई है पहली जो point है और पहला जो information है वो तो यह है second यह है कि जो helping number है जो help line number है अगर आप वहाँ पे call करोगे वैसे तो वह लगता नहीं कापी लगाने के बाद लगेगा तो आप वहाँ से भी आपको यह कहा जा रहा है कि अप्रॉक्स 31 अगस्ट तक आपका admit card आ जाएगा मतलब 3-4 दिन में आपका admit card आ जाएगा तो अब आप लोग बिलकुल कमल कस लीज़े और जो लोग पूरी dedication के साथ RRB के लिए preparation कर रहा है वो अपनी preparation में थोड़ा और जोड़ लाए समय में बहुत कम है मौका बहुत बड़ा है और इस पार इस exam को crack करना है तो जो भी आपके जानकारी में जो भी वच्चे हैं जो आई भी पर सार आरबी की preparation कर रहा है आप उन्हें वीडियो जरूर सेंड करें छोटा वीडियो लेकिन बहुत काम का है उन्हें बताए कि भाई paper ह होगा रिलाक्स होके ना बैठें और आप लोग भी अपनी तयारी अच्छे से करना शुरू कर दें और यस ओल दबिच पॉर यो प्रेपरेशन